फ्रेंड्स, मैं हूँ इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट ऑफ bada business. फ्रेंड्स, आज की जो लर्निंग है उसके लेकर के मैं कुछ पॉइंट्स रखना चाहता हूँ, जो कि विमल सर को सबसे पहले मैं इसके लिए धन्यवाद करता हूँ हमारे टीचर्स डे को के उपलक्ष्य में। सर, उन्होंने हमारे लिए अपना कीमती समय निकाला सवेरे सवेरे का टाइम में, और मैं सबसे पहले उन्हें प्रणाम करना चाहता हूँ। उसके बाद आज की जो लर्निंग है मैं उसके लिए कुछ पॉइंट्स बताना चाहता हूँ। जैसे सबसे पहले सर ने बताया कि पैसे कमाने के लिए कितने तरीके से लोग आज के समय में चल रहे हैं या काम कर रहे हैं कि कितने तरीके से हम पैसे कमा सकते हैं। तो सबसे पहला तो ये होता है फ्रेंड्स कि कोई एक एम्प्लॉय बन के काम करते हैं किसी कंपनी में, कहीं ना कहीं जॉब करते हैं। दूसरा ये होता है कि एक सेल्फ एम्प्लॉयड के तौर पे काम करते हैं, वो अपने आप ही अकेले ही बहुत सारे काम को करते हैं, जो भी उनका काम होता है खुद ही वो करते हैं। तीसरा एक बिज़नेस ऑनर होते हैं जो बिज़नेस रन करते हैं, कम समय दे करके अपने एम्प्लॉय के साथ मिल करके उस बिज़नेस को आगे बढ़ाते हैं। चौथा ये हुआ, सॉरी, चौथा पॉइंट है इन्वेस्टर का, जिनके पास बहुत सारे पैसे होते हैं और वो काम करते नहीं हैं बल्कि दूसरों के बिजनेस में अपने पैसे लगाते हैं और वहाँ से वो income करते हैं। अब एक चीज़ हम लोग को आंकड़ा ये ध्यान देना होगा कि सबसे ज़्यादा पैसा किनके पास होता है और सबसे कम पैसा किनके पास होता है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ देखना पड़ेगा, हम लोग हम लोग कहीं जो जॉब करते हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं वो 95% लोग वर्क करते हैं और सबसे कम पैसा उन्हीं के पास होता है, उनके पास सिर्फ 5% ही पैसे होते हैं। 95% वर्क करने के बाद भी उनके पास सिर्फ 5% पैसे होते हैं। जबकि अगर देखा जाए तो एक बिजनेस ऑनर और एक इन्वेस्टर के पास 5% काम करके और 95% का वो income करते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत बड़ा अंतर है दोनों में और हमें इस पे बहुत ध्यान देना होगा। दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि आज के समय में Active Income तो हर कोई कर रहा है, लेकिन Active Income के साथ साथ एक passive income का जरिया भी बनाना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम रहें ना रहें, हम कुछ ऐसा कहीं बिजी रहे या कुछ ऐसे कामों में जहाँ से मैं income ना कर पाऊँ, तो मेरे परिवार मेरे घर का बहुत बुरा स्थिति में आ सकता है, बहुत परेशानियाँ हो सकती है। लेकिन क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं जिसके कारण अगर हम नहीं भी काम करें, कुछ दिन कहीं लीव पे रहें, कहीं बाहर चले जाएं, कुछ ऐसा हो तो मेरे पास वो पैसा आते रहे। तो उसका कुछ स्ट्रेटेज स्ट्रेटेज हम सर ने आज बताया है। सबसे पहला तो होता है कि आप एक फुल टाइम वर्क करते हैं। तो फुल टाइम वर्क करते हैं, इसका मतलब जब तक आप काम कर रहे हैं तब तक ही आपके पास पैसा आएगा। लेकिन हमको उससे ऊपर आना है, धीरे धीरे करके अपने आप को इंक्रीज करना है और उसमें हमको एक सेल्फ एम्प्लॉयड बनना है। उसके बाद सेकेंड स्टेज में सेल्फ एम्प्लॉयड का मतलब ये हुआ कि जब हम काम करते हैं तो उसमें थोड़ा सा समय कम देना पड़ता है और income एज ए एम्प्लॉय से अधिक होता है। उसके बाद का जो स्टेज है कमीशन फॉर्म सेल्स, यानी कमीशन के थ्रू से पैसे आना हमारे पास। हम लोग क्या करते हैं, उसमें क्या है, समय और भी कम देना पड़ता है और उसमें कमीशन बेस पे हमारे पास पैसे आते हैं, यानी आप थोड़ा सा अपने मर्जी के हिसाब से भी काम कर सकते हैं उस स्टेज पे। उसके बाद है सब्सक्रिप्शन मॉडल। कोई हम ऐसा BUSINESS क्यों ना करें जिसमें सब्सक्रिप्शन हो और हर महीने हर दिन कस्टमर्स को कुछ ना कुछ वहाँ से ख़रीदारी करनी पड़े, तो वहाँ से एक फ़िक्स income और फिक्स BUSINESS का जरिया बन जाता है। उसके बाद है BUSINESS ऑनरशिप। दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि बहुत सारे लोग एक छोटी सी दुकान भी चला करके सोचते हैं कोई एक BUSINESS ओनर है, पर ये उनका एक गलत फहमी होता है, क्योंकि एक सिर्फ BUSINESS चालू कर देना ही BUSINESS ओनर नहीं हो जाते हैं। वो BUSINESS ओनर का मतलब ये होता है कि वो बहुत ही कम समय में दे करके भी वो पैसे कमा रहे हैं वहाँ से, और उनके लिए बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं जहाँ पे उनको बहुत ही कम समय देना होता है, बस उनको एक मॉनिटर करना होता है। उसके बाद अगर देखें तो रॉयल्टी होता है, इंटरेस्ट होता है, रेंटल income होता है। ये सबसे हाईएस्ट लेवल का चीज़ होता है जहाँ से आप घर में बैठे भी रहे या कहीं भी घूम रहे हैं तो आपको एक रेंटल income फिक्स होता है कि महीने का इतना आना ही आना। या फिर आपके पास बहुत सारे पैसे हैं तो आप उसको इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं किसी के BUSINESS के साथ में या कुछ ऐसे प्रोजेक्ट में जहाँ से आप सिर्फ वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके और वहाँ से आप रेगुलर income कर सकते हैं, और उसमें भी बहुत ही कम समय देकर, यानी सिर्फ मॉनिटरिंग करके, नॉर्मल रिपोर्टिंग करना है, मॉनिटरिंग करना है कि मेरा काम सही से हो रहा है या नहीं हो रहा है। या फिर रॉयल्टी में एक चीज़ देख सकते हैं, जैसे अगर देखा जाए तो सॉन्ग्स बनाने वाले आज भी रॉयल्टी कमा रहे हैं वहाँ पे, या फिर बुक्स राइटर जो होते हैं उनको कुछ ना कुछ कमीशन वहाँ से रॉयल्टी जाते रहता है। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स मैंने मेरे पास हैं जो आज विमल सर ने स्पेशल हम लोग के लिए ट्रेनिंग लिया दिया था, जो कि आईबीसी अगस्त में एक्टिव थे और जिन्होंने ब्रेक ज़ीरो किया था। तो लास्ट में मेरा यही मैसेज रहेगा कि आप लोग भी एक्टिव हो जाइए, कुछ ना कुछ सेल आउट कीजिए और हमारे इस ट्रेनिंग सेशन का हिस्सा बनिए और अच्छे से हम लोग फिर आगे बढ़ सकते हैं। हम लोग एक टीम है और हम लोग एक टीम मिलके ही आगे बढ़ सकते हैं, कोई अकेला नहीं बढ़ सकता। और लास्ट में फिर से एक बार मैं विमल सर का, हमारे bada business की पूरी टीम को एक बार फिर से धन्यवाद करना चाहूँगा कि हमें इतनी अच्छी लर्निंग देती है हमेशा और हमें हर एक स्टेज पे, हर एक स्टेप पे हेल्प करती हैं। हमारे BUSINESS पार्टनर, चैनल पार्टनर हो गए, हमारे विमल सर RTH हैं, या फिर हमारे जो भी सीनियर लेवल के हेड ऑफिस से में हेल्प करते हैं, हमारे लिए इतने सारे कोर्सेज डेवलप करते हैं। तो उनका फिर मैं फिर से मैं एक बार तहे दिल से धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि हमें इसी तरह से हेल्प मिलता रहेगा और हम लोग भी इस चीज़ पे खरे उतरेंगे और हम लोग भी इस चीज़ को करके दिखाएंगे जो विवेक सर का सपना है। सो एक बार फिर से आप सभी लोगों का धन्यवाद।